हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? यदि आपने CRPF constable tradsman technical भर्ती 2023 का एग्ज़ाम दिया है, आंसर की चेक करके अपने नंबर देख लिए हैं और नंबर आपके ठीक हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है, क्योंकि हम बताने वाले हैं आपका रिजल्ट कब तक आ सकता है। 100% नहीं बताएंगे, क्योंकि देखो 100% तो किसी को भी नहीं पता, बोर्ड को भी नहीं पता कि 100% तो हम जो है किस दिन डिक्लेयर करेंगे। हाँ, जो मुझे सूचना मिली है उसके आधार पर मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। CRPF constable tradsman technical भर्ती का रिजल्ट कब तक आ जाएगा। और दोस्तों ये लेट जो हो रहा है, बिल्कुल सालों के हिसाब से तो नहीं, पर महीनों के हिसाब से ज़रूर लेट हो रहा है, क्योंकि इसके साथ के जितने भी एग्जाम हुए हैं, चाहे हम एसएसबी कांस्टेबल ट्रेड्समैन को ले लें, चाहे सीआईएसएफ फायरमैन को ले लें, सीआईएसएफ ट्रेडमैन को ले लें, जितने भी हैं बीएसएफ कांस्टेबल ट्रेड्समैन को ले लें, भर्तियों की ज्वाइनिंग तक हो गई हैं इसके ही साथ में एग्जाम होने के बाद में, और इसका अभी तक जो है रिजल्ट भी जारी नहीं किया गया। तो लेट तो है, इस बात में कोई दो राय नहीं है, लेट तो चल रही है, पर अब इसको कितना और लेट होगा इस पर बात करूंगा। अब कुछ लोग सोचते हैं कि सर हमको तो बस फटाफट जो है वो डेट बता दो कि उस दिन हमारा रिजल्ट आने वाला, तो आप लोग भी थोड़ा सा वेट कर लें, आपको भी इस वीडियो में पूरी पूरी जानकारी मिल जाएगी कि आपका रिजल्ट कब तक आ जाएगा। और ये देखिए, आप लोग जो हैं ड्राइवर वाले, बिगुलर वाले, कोबलर वाले, cook, वाटर कैरियर, वाशरमैन, सफाई वाला, जितनी भी ये Trade है मैं लिखा हूँ, आप लोग अपने आप को अच्छे से तैयार कर लें, क्योंकि आप लोगों का Trade टेस्ट में जो है थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। ये सारी Trade ऐसी हैं जिनको आपको तैयार करने के लिए घर से भी निकलना पड़ेगा। कुछ Trade तो ऐसी हैं जिनको आप घर पर तैयार कर सकते हैं, पर कुछ ट्रेडों के लिए आपको घर भी छोड़ना पड़ेगा। तो आपको क्या आप घर छोड़ देना चाहिए, तो मैं उसके बारे में बताऊंगा कब तक आपको घर छोड़ देना चाहिए। जैसे क्या ड्राइवर का है, तो ड्राइवर की पोस्ट को क्लियर करने के लिए जो है लमसम ये मानिए 90%, अगर आप चाहते हैं 90%, क्यों मैंने खुद इस चीज़ के रिजल्ट को देखा है। Delhi police, SSB constable tradesman जो अभी ड्राइवर की भर्ती हुई है, इसमें जो बच्चे वहां चले गए सेंटरों पे, उनका खर्चा आया था 12,000 का, परंतु ये 12,000 वसूल हो गए, क्योंकि वो लोग ड्राइवर के Trade टेस्ट में पास हो गए। और ड्राइवर की नौकरी इतनी बढ़िया है, आप यकीन मानिए जीडी से 100 गुना बढ़िया है। कहते हैं ना कि जीडी की, तो जीडी से 100 गुना बढ़िया है। क्यों बढ़िया है? यहाँ पर आपको नाइट ड्यूटी नहीं, डे ड्यूटी नहीं, आपको सिर्फ अपनी गाड़ी का मेंटेनेंस, गाड़ी को ही चलाना है, इसके अलावा कोई ड्यूटीज़ नहीं होती है। और फौज में जाने के बाद में या सिपाही कहीं बनने के बाद में अगर रात हमको मिल जाती है तो वही सबसे बड़ा जो है सुख होता है।
तो आप इस चीज़ को विभाग में जाने के बाद समझेंगे। यहाँ पर देखिए driver अपने घर से चले जाएं, जाके ट्रेनिंग सेंटरों में जहाँ इसकी ट्रेनिंग कराई जाती है वहाँ चले जाएं, अच्छे से तैयार कर लें। बेगुलर के लिए भी आपको बेगुल मंगा लेना है, इसके लिए भी आपको जो है इसको अगर कहीं पे कोई सिखाता है तो वहाँ बिल्कुल चले जाएं। कोबलर के लिए घर से चले जाएं या घर के आसपास में कोई सिटी है वहाँ पर कोबलर है उसकी मदद लें। यहाँ पे आपको जो है काम को सीखना, सारी ट्रेडों का क्या क्या करवाया जाएगा सीआरपीएफ पहले से ही क्लियर कर चुकी है। cook के लिए भी समझ लें, घर में रह के थोड़ा सा मुश्किल है, अगर कहीं आसपास में कोई ढाबा या वो है तो वहाँ जाके भी थोड़ा कटिंग करना सब्जी का, आटा गूंथना, ये सब चीज़ों पे वर्क करें। वाशरमैन, वाशरमैन देखिए जो अभी आजकल ड्राई क्लीन का बहुत बड़ा ट्रेंडिंग चल रहा है, तो आपको जो है ड्राई क्लीन की भी जानकारी ले लेनी है। ड्राई क्लीन के बारे में भी अपने पास में, सफाई वालों को भी तो आपको एसिड वगैरह की सब जानकारी रखनी है। बाकी Trade वाले भी जितनी ट्रेडें हैं सबका उन्होंने पहले से क्लियर कर रखा है, तो बिल्कुल मेहनत के साथ आपको जाना है, ठीक है। इसके बाद में Trade test, physical, medical, DB क्या ये एक साथ होगा? जी हाँ, ये सब जो है लमसम एक साथ ही चलेगा, ज़्यादा समय गैप नहीं रहेगा, ठीक है। तो अपने physical, अब बहुत बच्चों के कमेंट आ रहे हैं सर physical में मन नहीं लग रहा, result नहीं आ रहा है और हम physical की पहले तैयारी कर रहे थे, अब हमने तैयारी करनी बंद कर दी है, तो अब हम क्या करें? देखिए आपने तैयारी करनी बंद कर दी है, अच्छी बात है, परंतु बुरी बात भी है। क्यों कि आप अगर तैयारी नहीं करोगे, दूसरा जो तैयारी कर रहा है वो अपनी नौकरी लेके निकल जाएगा। पाँच किलोमीटर के लिए चौबीस मिनट यहाँ मिल रहे हैं, कुछ में सोलह सौ मीटर है, तो आपको जो है भैया तैयारी करनी है। आप जब आप यहाँ तक चले आए हैं तो अब आप ज़्यादा समय नहीं है result आने में, बहुत जल्द आपका result आने वाला है। इसके बाद में क्या यह भर्ती भी कोर्ट में चली गई है? एक बच्चा पूछ रहा था। नहीं भैया, कोर्ट वोर्ट में नहीं गई है, सब यहीं है, बहुत जल्द आपके सामने result आ जाएगा, कोर्ट में नहीं गई है। क्या पैरामेडिकल का result आएगा पहले? देखिए पैरामेडिकल की भर्ती पहले से चार साल से विलंब चल रही है, तो उस भर्ती से इस भर्ती का कोई मैटर नहीं है, समझ गए। आपकी भर्ती अलग है, आपके पेपर अलग हुआ है, आपका मेडिकल सब कुछ सारा प्रोसेस आपका अलग है, तो पैरामेडिकल की भर्ती से अपने आप को कंपेयर ना करें, ठीक है। सभी एग्जाम का result आ गया, इसका नहीं आया। जी हाँ, बाकी सबका लमसम आ गया है, इसका नहीं आया, जितने भी एग्जाम इसके साथ में हुए थे Trade के। अब क्या करें? कुछ नहीं भैया, देखो Trade टेस्ट की तैयारी करो और physical की तैयारी करो। और मैं तो जब तक एक बात और कहता हूँ, अभी तक सबसे यही कहता चला आ रहा हूँ, जब तक आप अपनी मंजिल पे ना पहुंच जाएं आपको जब तक पीछे मुड़ के नहीं देखना। पीछे नहीं मुड़ के देखने का मतलब यह है तैयारी को बंद नहीं करना है। अगर तैयारी छोड़ दोगे, तैयारी करने बंद कर दोगे और किसी वजह से फाइनल मेरिट में जाके छट गए, बहुत दुख होता है, उस टाइम मरने का मन करता है। बहुत बच्चे अभी लिख रहे थे जब एसएसबी कांस्टेबल tradsman का result आया था, सर आत्महत्या कर लेंगे। ये कोई उपाय नहीं है। नौकरी बहुत ज़रूरी है, परंतु ज़िंदगी उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसलिए आपको मेहनत ही, मैं कहूँगा मेहनत ही कर सकते हैं, इसके अलावा कोई उपाय नहीं है, ठीक है। तो मैं अब बात करूँगा अगली, क्या किसी और भर्ती की तैयारी करें? तो देखिए, आपको खुली आज़ादी है, खुली, और आप इस चीज़ को महसूस करेंगे जब विभाग में चले जाएंगे। अभी कई भाई हैं पूछ रहे हैं सर एसएसबी की ज्वाइन करें या आप उत्तर प्रदेश पुलिस की तैयारी करें, तो मैं उनसे कहना चाहूँगा एसएसबी की ज्वाइन कर लें, तैयारी करते रहें, वहाँ से आपको छुट्टी मिल जाएगी पेपर देने के लिए, पेपर दे के चले जाना अगर आपके अंदर जज्बा जुनून है। क्योंकि भाई देखो, उत्तर प्रदेश पुलिस की भर्ती भी ऐसा नहीं है कि आ तो गई है, परंतु ये नहीं कह सकते कि अगले महीने ज्वाइनिंग दे देगी, ऐसा नहीं है ना। आचार संहिता भी बीच में पड़ रही है, इलेक्शन है, लंबा सा खींचेगा थोड़ा भर्ती, तो इसलिए आपको जो है अपनी जिन भर्तियों पर लगे हो इन पर कंटिन्यू तैयारी करते रहो। बहुत बच्चे कमेंट कर रहे हैं क्या सर अब हमको अपनी उत्तर प्रदेश पुलिस की अन्य भर्तियों की, देखो तैयारी करने के लिए आप आज़ाद हैं, आप छूट है, परंतु आपको थोड़ा सा इस बात को समझना पड़ेगा कि आप आज़ादी के साथ साथ में जिस भर्ती को अब तक का समय दिए हैं उसको और समय दें। अब कुछ लोग सोच रहे हो देखो बकवास करे जा रहे हैं और ये नहीं बता रहे कि रिजल्ट कब आएगा। देखिए अब आपका रिजल्ट हम जो पहले बताए थे कि हमको जो वहाँ से सूचना मिली थी, अपने भाई हैं उन्होंने बताया दिसंबर के लिए, ठीक है, परंतु दिसंबर की आज हो गई 25 तारीख, रिजल्ट नहीं आया है। अब आपका रिजल्ट जनवरी में ही आएगा, ठीक है, जनवरी 2024 में आएगा और इससे पहले रिजल्ट की अब जो है उम्मीद नहीं है। और एक बात याद रखना, एसएसबी की तरह अन्य भर्तियों की तरह तीन से चार दिन या पाँच दिन का ही समय मिलेगा अगले स्टेप के लिए, बस ये मैं कहूँगा। इसलिए अपनी तरफ से तैयार रहना, physical का भी, Trade टेस्ट का भी और मेडिकल के लिए। मेडिकल में बहुत लोग टैटू है, टैटू रिमूव करा लो, हो जाता है, पास हो जाओगे, ठीक है। आप अपनी थोड़ी समझदारी से काम लो। नोकनी है, फ्लैट फुट है, वेरिकोज वेंस है, आंखों में कलर विजन है, इनके भी थोड़े थोड़े तोड़ होते हैं, अगर हल्का फुल्का है तो इसको भी आप समाप्त कर सकते हैं, कुछ को योगा के द्वारा, कुछ को डॉक्टरी सलाह के द्वारा, तो इसमें भी मेहनत कीजिए, ठीक है। तो बाकी आप लोग समझ रहे हैं, अच्छे से हैं, तो मेहनत करते रहिएगा। लास्ट समय है, अब आपको पीछे मुड़ के नहीं देखना है, मैं तो यही कहूँगा। बाकी अपनी तैयारी करते रहिए। अगर उत्तर प्रदेश पुलिस या कहीं और यहाँ भी होता है, अगर आपका मन है तो यहाँ भी आ सकते हैं, वो भी केंद्र की नौकरी, अच्छी नौकरी है सीआरपीएफ की भी, तो आप वहाँ जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है दोस्तों। मिलता हूँ फिर अगली वीडियो में। रिजल्ट आपका यहीं आएगा, ठीक है। तो आपसे लेना चाहूँगा विदा। जय हिंद, वंदे मातरम।